नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Kartisha Creativity में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत यूज़फुल और एक बहुत ही प्यारा सा bag का आइडिया शेयर करने वाली हूँ। तो इसलिए फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो आपको ज़री भी पसंद आती है तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके मैं मेज़रमेंट बता देती हूँ। इसकी जो लंबाई मैंने रखी है ये है 23 सेंटीमीटर और इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे ली है 17 सेंटीमीटर। तो चलिए अभी इसको साइड रखते हैं और यहाँ पे मैंने राइस bag से ही दो स्ट्रैप काटे हुए हैं और इसकी मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे रखी है वन सेंटीमीटर और लंबाई मैंने यहाँ पे रखी है ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर। अब मैंने बेडशीट से दो स्ट्रैप कट कर लिए हैं और इसको हमने जो राइस bag के स्ट्रैप कट करी हैं इसके ऊपर हमने रख के सिलना है। तो बेडशीट के मेज़रमेंट बता देती हूँ आपको। इसकी फोर सेंटीमीटर मैंने चौड़ाई रखी है और लंबाई यहाँ पे हमने रखी है इसकी ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर। अब हमने क्या करना है कि जो राइस bag का स्ट्रैप हमने कट कर रखा है वो बेडशीट के स्ट्रैप के अंदर हमने रखते हुए इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है पूरी जगह। और सेम इसी तरीके से हमने दूसरे स्ट्रैप को बेडशीट के स्ट्रैप के ऊपर रखते हुए फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है और हमारे यहाँ पे दो हैंडल बन के तैयार हो जाएंगे। और ये जो हम हैंडल बना रहे हैं ये काफ़ी मजबूत बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों हैंडल पे सिलाई लगा दी है और हमारे हैंडल बन के तैयार हो गए हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने राइस bag के अंदर लाइनिंग लगा दी है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है कि राइस bag के बीचों बीच हमने एट सेंटीमीटर का यहाँ पे मेज़रमेंट निशान लगा देना है इंच टेप से। तो दूसरी तरफ से भी मैं यहाँ पे एट सेंटीमीटर का यहाँ पे निशान लगा दूँगी बीचों बीच। और इसी तरीके से हमने दूसरी साइड से भी एट सेंटीमीटर का निशान लगा देना है। और अब हमने हैंडल को यहाँ पे स्टिच कर देना है। और इसी तरीके से सेम दूसरी तरफ से भी हमने एट सेंटीमीटर का इंच टेप से निशान लगाते हुए यहाँ पे हैंडल को हमने अटैच कर देना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों हैंडल को इस पर अटैच कर दिया है। और अब हमने क्या करना है कि ये जो राइस bag है इसके सेम साइज़ का मैंने यहाँ पे बेडशीट का कपड़ा कट कर लिया है। इसको हमने राइस bag के एक पार्ट पे रख के यहाँ पे ऊपर से सिलाई लगा देनी है जहाँ पे हमारा हैंडल है। और सेम इसी तरीके से हमने यहाँ पे जहाँ पे हैंडल हमारा जुड़ा हुआ है इस बेडशीट के कपड़े को हमने उल्टा करके यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है। और अब हमने क्या करना है कि ये जो कपड़ा है हमने इसको पलटना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पलटते हुए हमने इसके चारों तरफ से सिलाई लगा देनी है। अब तो चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे और इसके हम बीच बीच में भी सिलाई लगा देंगे ताकि जो हमारा कपड़ा है वो बिल्कुल भी खिसके ना और अच्छे से इसमें अटैच हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने राइस bag के दोनों पार्ट यहाँ पे सिल के तैयार कर लिए हैं और बीच से भी इसमें सिलाई लगा दी है। और अब हमने यहाँ पे क्या करना है कि एक राइस bag के ऊपर हमने दूसरे पार्ट को यहाँ पे इस तरीके से रखते हुए इसके तीनों साइड से हमने यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसके तीनों साइड से यहाँ पे सिलाई लगा दी है और बीच से भी इसमें सिलाई लगा दी है। और अब हमने क्या करना है कि जो राइस bag है इसके हमने नीचे की तरफ से 2.5 का यहाँ पे हमने इन स्टेप से मार्क लगा देना है। और सेम इसी तरीके से हमने दूसरी साइड से भी 2.5 का इंच टेप से यहाँ पे मार्क लगा देना है दोनों तरफ से। और इसको हम इसके बाद यहाँ पे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने 2.5 का यहाँ पे मार्क लगा दिया है दोनों तरफ से। तो चलिए अब इसको कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड से हमने इसको कट कर लिया है और अब हमने लेनी है यहाँ पे कोई भी एक कपड़े की पट्टी। तो मैंने यहाँ पे बेडशीट से एक पट्टी कट कर ली है और इसके जो रफ़ एजेस है साइड से कॉर्नर के वो हमने यहाँ पे स्टिच कर लेने हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन आप अच्छी इसकी फिनिशिंग चाहते हैं और इसमें चाहते हैं कि अगर आप एक अच्छी सी मजबूती आ जाए तो आप इसमें पाइपिंग लगा सकते हैं। तो अब हमने ये जो पार्ट कट कर रखे हैं साइड से ढाई सेंटीमीटर के, इसको हमने इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे भी हमने सिलाई लगा देनी है। और सिलाई लगाने के बाद आप इसमें भी एक पाइपिंग अटैच कर सकते हैं। पाइपिंग अटैच करने से आपकी जो bag की मजबूती है और भी अच्छे से आ जाएगी और ये जो आपका bag है बहुत ही मजबूत बनेगा और जल्दी से फटेगा भी नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैंने साइड से इसको अटैच कर लिया है और सारी जगह से मैंने इसमें पाइपिंग लगा दी है। तो चलिए अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। bag सीधा करने के बाद आपने यहाँ पे एक काम करना है जिससे जो आपका bag है काफ़ी देखने में भी अच्छा लगेगा। तो आपने यहाँ पे करना क्या है, इसके नीचे के पार्ट को हमने इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे हम इसके साइड में एक पतली सी सिलाई लगा देंगे बिल्कुल किनारे से। और सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ से भी इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे किनारे एक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ से यहाँ पे सिलाई लगा दी है और यहाँ पे हमारे bag में कितनी अच्छी से फिनिशिंग आ चुकी है और यहाँ पे हमारा कितना बड़ा bag बन के तैयार हो चुका है। और इस bag को हमने राइस bag से बनाया है तो काफ़ी मजबूत भी बना है। और इसको अगर आप अपने ट्रैवल bag की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें आप अपने कम से कम आठ से दस जोड़ी कपड़े आराम से रख सकते हैं। और अगर इसमें आप अपना राशन लेकर आना चाहते हैं तो आराम से इसमें राशन भी ला सकते हैं और ये काफ़ी जल्दी फटने वाला भी नहीं है। बहुत ही मजबूत हमारा ये bag बना है और इस तरीके का मजबूत bag तो हमारे पास होना ही चाहिए। सो फ्रेंड्स, अगर आज का ये आइडिया आपको ज़रा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ आप इसे लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो इसी तरह की यूज़फुल वीडियो देखने के लिए आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर फ्रेंड्स, अब मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक ले take care and thanks for watching.